अभी चार पांच दिन बाद पच्चीस तारीख है, पच्चीस तारीख को है क्रिसमस डे। कौन सा डे है? अपने धर्म में मरना, भिखारी बनना अच्छा है दूसरे धर्म में जाकर के राजा बनने से। और हम प्रार्थना करेंगे पच्चीस डे को, पच्चीस तारीख को सबको क्रिसमस डे याद होगा, पर भूल गए तुम इक्कीस दिसंबर से सत्ताईस दिसंबर के बीच में हमारे गुरु गोविंद सिंह के पुत्रों की खून की बलिदान।
इसलिए यदि किसी ने एंटा सेंटा को बनाने की कोशिश की या किसी होटल ने कोई पार्टी करने की कोशिश की तो फिर अपना शीशा बचाने का काम करेगा।
तुम भगवान का नाम नहीं ले सकते, लेकिन जीसस का नाम ले सकते हो। ये कौन सा अध्यात्म ज्ञान चल रहा है भाई?
प्रभु यीशु मसीह के नाम में आप सभी को जय मसीह की। Jesus voice YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। तो मेरे प्रियो, अभी क्रिसमस की तैयारी शुरू हो चुकी है। कई जगहों पर क्रिसमस मनाया भी जा रहा है, कई जगहों पर शोभा यात्रा निकाली जा रही है, कई जगहों पर प्रभु यीशु मसीह का सुसमाचार सुनाया जा रहा है। लेकिन उनमें ही कई ऐसे समुदाय के लोग हैं जो मसीही लोगों का विरोध कर रहे हैं, जो क्रिसमस का विरोध कर रहे हैं। जी हाँ, ऐसे बहुत सारे बाबा हैं जो क्रिसमस का विरोध कर रहे हैं। आपने वीडियो देखा, इस वीडियो में वो लोग क्रिसमस का विरोध कर रहे हैं। पच्चीस दिसंबर को लेकर ये लोग विरोध कर रहे हैं। जी हाँ, और बोल रहे हैं कि हम क्रिसमस नहीं मनाने देंगे। पंजाब में प्रोफेट बजिंदर सिंह का जो शोभा यात्रा था, जो पोस्टर लगे थे, इन पोस्टरों को फाड़ दिया गया और बताया जा रहा है कि यहाँ पर शोभा यात्रा नहीं निकलेगी और न ही क्रिसमस मनाया जाएगा। इस प्रकार से अलग-अलग राज्यों में हम देख सकते हैं कि अलग-अलग वीडियो आ रहे हैं, जिसमें कुछ लोग ये बोल रहे हैं, खुलेआम बोल रहे हैं कि हम क्रिसमस नहीं मनाने देंगे। कभी आपने ये नहीं सुना होगा कि मसीही लोगों ने किसी और लोगों का विरोध किया कि हम आपको ये त्यौहार नहीं मनाने देंगे, उनकी रैलियों को भंग किया है, उनकी रैलियों में पथराव किया है या कुछ भी किया हो, पोस्टर को फाड़ा है, जलाया है, कुछ भी किया हो, आपने अभी तक नहीं सुना होगा, क्योंकि मसीही लोग ऐसा नहीं करते, वो सभी के साथ प्रेम रहते हैं। लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं जो मसीही लोगों का विरोध करते हैं, जो यीशु मसीह का विरोध करते हैं और क्रिसमस का विरोध करते हैं। कई जगहों पर हमने देखा है कि बाइबलों को फाड़ा गया, जलाया गया है। कई जगहों पर प्रभु यीशु मसीह के जो पोस्टर हैं उनको भी फाड़ा गया है। कई जगहों पर पास्टरों को भला बुरा कहा गया है। इस प्रकार से हम अलग-अलग तरीकों से हम देख सकते हैं कि कुछ लोग हैं वो विरोध कर रहे हैं। लेकिन प्रभु ने कहा है कि अंत के दिनों में मेरे नाम के कारण सब जाति के लोग तुमसे बैर करेंगे, इस प्रकार से प्रभु ने कहा।
कुछ भी होता जाए, विरोध होता जाए या कुछ भी होता जाए, हम तो क्रिसमस मनाएंगे। हमें क्रिसमस मनाने से कोई भी रोक सकता नहीं है। क्रिसमस मनाने का मतलब ये नहीं है कि हमने स्टार टांग दिया, घर को डेकोरेशन कर दिया तो क्रिसमस, बिल्कुल नहीं। क्रिसमस प्रभु यीशु मसीह, क्योंकि 25 दिसंबर को हम क्रिसमस इसलिए मनाते हैं कि 2022 साल पहले दुनिया में उद्धारकर्ता का जन्म हुआ था और वो केवल यहूदियों के लिए ही नहीं था, वो केवल इज़राइल लोगों के लिए भी नहीं था, ये सारी जाति या सारे जगत के लिए था। इस प्रकार से बाइबल हमें बताती है। वो लोगों को बचाने के लिए आया, चाहे वो कोई से भी समुदाय के लोग हैं, चाहे वो उनका विरोध भी क्यों ना करते हैं, परमेश्वर उनसे प्रेम करता है और उनको भी बचाना चाहता है। लेकिन आज जिस प्रकार से लोग हैं कि जो परमेश्वर के प्रेम को नहीं जानते हैं, हर समय वो नफरत की नज़र से देखते हैं, मसीही लोगों के ऊपर आरोप लगाते हैं कि लोग तो पैसा देकर क्रिश्चियन बनाते हैं, पैसे देकर धर्म परिवर्तन करवाते हैं और इस प्रकार से अलग-अलग प्रकार से प्रभु यीशु मसीह का, पास्टरों का, विश्वासियों का विरोध करते हैं। अभी फिलहाल हम देख रहे हैं कि हर साल जब भी क्रिसमस आता है तो सेंटा क्लॉज को आ, कहीं पुतला जलाया जाता है, कहीं पर आ, पास्टरों को गिरफ्तार किया जाता है, तो कहीं खुलेआम धमकियां मिलती हैं कि यहाँ पर अगर तुमने क्रिसमस मनाया में किया तो होटल को तोड़फोड़ किया जाएगा, होटल को बंद किया जाएगा। इस प्रकार से खुलेआम धमकियां दे रहे हैं। ये जो क्रिसमस है केवल क्रिश्चियन लोगों का ही नहीं है, ये पूरी दुनिया के लोगों के लिए खुशखबरी है, एक, एक शुभ समाचार है जो स्वर्गदूतों ने चरवाहों को दिया था, बोला था कि तुम्हारे लिए एक उद्धारकर्ता जन्मा है और यही मसीहा है। तो क्रिसमस केवल क्रिश्चियन लोगों के लिए नहीं है, ये पूरी जाति के लिए एक उद्धार का एक शुभ संदेश है, खुशी की खबर है कि इस दुनिया को बचाने वाले का जन्म होता है। इसीलिए हम इस दिन क्रिसमस मनाते हैं और इस दिन प्रभु यीशु मसीह के जन्म के बारे में बताया जाता है। क्रिसमस मनाइए बड़े आनंद के साथ, खुशी के साथ आप क्रिसमस मनाइए। प्रभु आप सभी को आशीष दे, आपके परिवार को आशीष दे। प्रेज the Lord. जय मसीह की। हैप्पी क्रिसमस और हैप्पी न्यू ईयर एडवांस में।